जो a की पावर x हम कह रहे हैं और इसी को हम कह रहे हैं या b की पावर x मान लेते हैं, b की पावर x, ये b base है, इसमें x इसका एक्सपोनेंट है। इसमें इंपॉर्टेंट बात समझने की ये है कि b अगर ग्रेटर देन वन है या b, पहली चीज तो b इसमें वन नहीं हो सकता, ग्रेटर देन ज़ीरो है, वन नहीं हो सकता, तो हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, या तो b zero से वन, ज़ीरो और वन के बीच में होगा, ठीक, या फिर वन से बड़ा होगा। तो b आप लेस देन वन कह सकते हैं, b greater than one कहते हैं। तो अगर हम कहें b greater than one तो हम टू की पावर x का ग्राफ बना सकते हैं, लेकिन अगर हम लेस देन वन करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, हम हाफ ज़ीरो पॉइंट फाइव, यही तो हाफ होता है, तो इसका ग्राफ बना सकते हैं। तो जो एफ एक्स बराबर, ये एफ एक्स बराबर हाफ की पावर x है, बेसिकली ये है 0.5 की पावर x, और ये किसके बीच में आता है, 0 और 1 के बीच में आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये हम exponential ग्राफ बना रहे हैं और ये कैसे बिहेव करेगा, कैसे कैसे ये काम करेगा। पहली चीज समझ लीजिए कि हमने कहीं भी ये नहीं कहा कि x में कौन सी वैल्यू आनी चाहिए, x में कोई भी वैल्यू आ सकती है। मैं करके दिखाता हूँ। हाफ में मैं ज़ीरो दे रहा हूँ, हाफ में मैं वन वैल्यू दे रहा हूँ और हाफ में नेगेटिव वन दे रहा हूँ। क्या ये डिफाइंड है? यही चेक करने का तरीका होता है डोमेन का। किसी की पावर जीरो वन होता है, वन, हाफ की पावर वन हाफ यानी कि जीरो पॉइंट फाइव, हाफ की पावर माइनस वन यानी कि one by one by two, one ये हाफ नीचे आ जाएगा तो ये आप ऊपर जाके टू बनेगा। तो टू वन और जीरो पॉइंट फाइव इसमें कोई नेगेटिव तो आया नहीं, आया नेगेटिव या कोई भी ऐसा ऐसा कोई नंबर नहीं आया जो नेगेटिव भी आ सकता है वैसे, लेकिन अगर कोई भी ऐसी वैल्यू है, कोई भी ऐसी वैल्यू है कि जो अनडिफाइंड कर दे इसको, ऐसा तो कुछ नहीं आया। हाफ पे भी डिफाइंड है, जीरो पे भी ये जीरो पे भी डिफाइंड है, वन पे भी डिफाइंड है, नेगेटिव वन पे भी डिफाइंड है, तो कोई दिक्कत नहीं है हमारे लिए। तो इसका मतलब है x जो है डोमेन बताता है। तो डोमेन क्या है इसकी, ऑल रियल नंबर्स। किसी भी वैल्यू पे इसने हमें ऐसा नंबर नहीं दिया जिसमें हमें कोई दिक्कत हो। तो डोमेन समझ गए आप, वन बाई टू एक्स की डोमेन क्या है, ऑल रियल नंबर्स। अब हम जब इसका ग्राफ बनाते हैं तो एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट निकालने की कोशिश करते हैं। किसी भी कोई भी फंक्शन हो उसमें सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि भाई हम देख लें कि भाई जब एक्स, जब वाई जीरो यानी कि एक्स एक्सिस पे और जब एक्स जीरो यानी कि वाई एक्सिस पे इसकी क्या वैल्यू है, और उसके हिसाब से ग्राफ बढ़िया बन जाता है। तो इस ग्राफ को प्लॉटिंग के लिए हम क्या करेंगे कि इसकी इसमें वैल्यूज डालेंगे और फिर देखेंगे कैसे बिहेव करता है। तो एक एक करके हम देखते हैं। हम यहाँ पर हाफ रखते हैं, हमारे पास फंक्शन क्या है, y बराबर एफ एक्स फंक्शन है और फंक्शन जो है वो एक्सपोनेंट फंक्शन है, हाफ की पावर x और हाफ इसमें बेस है, ये बेस है और x इसका एक्सपोनेंट है। इस एक्सपोनेंट में जाएगी वैल्यू, ऑल रियल नंबर इसका डोमेन हो गया। और अब y में क्या क्या आता है वो रेंज होगा, उसके बारे में अभी बात करते हैं। और एक इस एसिम्प्टोट की भी बात होगी, वो भी हम बात करते हैं कि एसिम्प्टोट कैसे होगा और ये डिक्रीजिंग है कि इंक्रीजिंग है, इसके बारे में बात करेंगे। तो एक एसिम्प्टोट भी आएगा और इसमें डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग भी बताएंगे और फिर उसके बाद ये फाइनली मैं रेंज के बारे में बात करूंगा। तो मान लीजिए कि ये आपका ये ग्रीन जो लाइन है ये अभी बनी नहीं है, मैं अभी बनाऊंगा आपके सामने, लेकिन ध्यान रखिएगा ये बनेगी ऐसे ही। तो सबसे पहले लीजिए हाफ, ये है हाफ की पावर x, तो सबसे पहले इसमें जीरो डाल दीजिए। हाफ की पावर जीरो, जीरो कितना है होता है, किसी की भी पावर जीरो वन होती है, तो जीरो डालेंगे तो वन आएगा, तो जीरो और वन, तो आपका अगर x जीरो है तो y कितना आ रहा है वन, ये वन है, इसको भी वन कर दीजिए, इसको नेगेटिव वन कर दीजिए, इसको आप थ्री मान लीजिए, ये आपका ठीक है। तो जीरो पे वन आया तो ये आपका ये वाला जो पॉइंट हो गया ये जीरो वन हो गया। अभी मैंने ग्रीन लाइन बनाई नहीं है, मान के चलिए मैंने ये अभी केवल प्लॉटिंग की है, अभी मैं ड्रॉ ग्राफ ये सब बताने के बाद ड्रॉ करूंगा, उसके बाद आपको ये भी बताऊंगा, रेंज भी बताऊंगा और इंक्रीज डिक्रीज भी बताऊंगा। ये क्लियर हो गया। अब हम इसमें क्या करते हैं, पॉजिटिव वैल्यू देते हैं, हाफ नहीं पहले नेगेटिव करेंगे क्योंकि हाफ ये जो पॉजिटिव वैल्यू है इसी से आप रेंज और एसिम्प्टोट समझेंगे, तो नेगेटिव देते हैं पहले। हाफ की पावर माइनस वन कर दीजिए, हाफ की पावर माइनस वन क्या हुआ, one by one by two, क्योंकि ए की पावर माइनस एम होता है वन बाय ए की पावर एम, ऐसा होता है ना, तो one by one by two, ये टू ऊपर जाएगा तो टू मिलेगा आपको, तो नेगेटिव वन पे टू मिल रहा है आपको, नेगेटिव वन पे ये टू मिल रहा है, तो इसको आगे बढ़ा दीजिए, इसको आगे बढ़ा दीजिए, तो ये पॉइंट मिल गया। तो x नेगेटिव वन पे आपको टू मिला, ये एक और पॉइंट प्लॉट कर लिया। अब आइए यहाँ पे हाफ पे आप नेगेटिव टू दे दीजिए, तो इसका मतलब वन बाय टू की पावर हाफ नीचे ले लिया, तो ये हो गया वन बाय फोर, फोर ऊपर गया तो फोर आ गया, नेगेटिव टू पे फोर आ रहा है, तो नेगेटिव टू पे आपका ये फोर, इसको आगे बढ़ा दीजिए, इसको आगे बढ़ा दीजिए, ये पॉइंट मिल गया। अब ये ग्रीन लाइन बनाई नहीं है हमने, हाँ अभी ये केवल पॉइंट दिए हैं आपको, यहाँ तक हो गया। अब आइए ज़रा पॉजिटिव पे, पॉजिटिव पे आप समझेंगे कि इसका रेंज क्या है और ये कैसे बिहेव कर रहा है, उसका एसिम्प्टोट क्या होता है। तो हाफ की पावर वन दीजिए, कितना आ गया, हाफ की पावर वन, हाफ ही आ गया, तो जीरो पॉइंट फाइव आ गया, तो वन पे जीरो पॉइंट फाइव, तो वन पे ये जीरो पॉइंट फाइव, तो इसको आगे बढ़ा दीजिए, इसको आगे बढ़ा दीजिए, ये पॉइंट एक और मिल गया। हाफ की पावर टू पे देखिए क्या आ गया, वन बाय फोर, तो आपका कितना आ गया जीरो पॉइंट टू फाइव, तो टू पे जीरो पॉइंट टू फाइव है, तो एक्स इस पे टू पे आइए, जीरो पॉइंट टू फाइव ये मिल गया, ये ठीक, इसमें ये मिल गया। अब इसको वन बाय टू की पावर थ्री करेंगे, जब तीन पे तीन पे क्या मिलेगा, ये और वन बाय एट मिलेगा, यानी कि वन बाय एट हो गया zero point one two five, तो थ्री पर zero point one two five मिलेगा। तो थ्री पे आप और थोड़ा जाएंगे यहाँ पर थ्री पे तो और कम वैल्यू मिलेगी, यहाँ पर मिल जाएगा कहीं, तो इसका मतलब ये जीरो को कहीं ना कहीं टच करेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, जीरो पे टच नहीं करेगा। क्यों? अगर मैं इसको बढ़ाते चले जाऊं, मतलब इस डायरेक्शन में एक्स को बढ़ाते चले जाऊं तो क्या होगा, एक पॉइंट आएगा हाफ की पावर, हम इनफाइनाइट पे पहुंच जाएंगे। ये इनफाइनाइट है, मतलब एक अगर लकीर है ऐसे और हम ये जीरो है या वन टू ऐसे करते चले तो एक पॉइंट पे हम इन्फिनिटी पे पहुंचेंगे। ये जो इन्फिनिटी है, अब आप देखिए कि अगर मैं इसको वन बाय टू की पावर इन्फिनिटी करूं, वन बाय टू की पावर इन्फिनिटी मैं कर रहा हूं, इसका मतलब ये क्या है, वन बाय टू की पावर इन्फिनिटी, पावर नीचे ले लेंगे क्योंकि वन की पावर इन्फिनिटी तो आप इनफाइनाइट मान लें या जो भी मान लें, वैसे वन ही होती है वन की पावर, लेकिन वन बाय टू की पावर इन्फिनिटी, अब वन बाय किसी की पावर भी इन्फिनिटी क्या होगी, ये इनफाइनाइट ही होगा। और वन बाई इन्फिनाइट मतलब एक को अगर इनफाइनाइट से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, किसी भी नंबर को इनफाइनाइट से करेंगे तो जीरो आएगा। कहने का मतलब ये हुआ कि ये पॉइंट जाके जीरो को टच कर रहा है लेकिन जीरो से मिलेगा नहीं। ये कब जा रहा है, एक इनफाइनाइट पॉइंट जो हमें पता ही नहीं है, अप-, अपरिकल्पनीय, अकल्पनीय, अद्भुत नंबर है वो, हम जान भी नहीं सकते उसको। तो ये पॉइंट यहां पर जाके ऐसा चिपकेगा लेकिन मिलेगा नहीं कभी भी इससे। तो ये जो चिपकेगा नहीं और मिलेगा भी नहीं और चिपका रहेगा, इसी को हम कहते हैं एसिम्प्टोट। ये एसिम्प्टोट हो गया। कहाँ मिल रहा है, एक्स एक्सिस पे मिल रहा है, और एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे मिल रहा है, इसलिए हम इसको वाई बराबर जीरो कहते हैं, क्योंकि एक्स एक्सिस वाई बराबर जीरो होता है। तो ये आपका हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट मिल गया। अब आप बात करते हैं रेंज की। अब आप देखें, अब ये सब तो आप समझ गए ना, तो आप इस टेबल पे आ जाते हैं क्योंकि ये टेबल यही है जो मैंने बनाया। आप देखिए कोई भी वैल्यू दीजिए, एक्स में वन दीजिए, टू दीजिए, पॉजिटिव आ रही है, नेगेटिव वन नेगेटिव टू दीजिए, नेगेटिव थ्री दीजिए, पॉजिटिव आ रही है। इसका मतलब कहीं, कहीं पर भी ये नेगेटिव तो हो नहीं रही है। तो जीरो से शुरू करें आप और इन्फिनिटी तक। अच्छा आप कहेंगे जीरो तो है नहीं, इसलिए राउंड ब्रैकेट लगाया है कि जीरो इंक्लूसिव नहीं है, इन्फिनिटी तो पता ही नहीं है तो, तो इंक्लूसिव होगी ही नहीं। तो जीरो से इन्फिनिटी, क्योंकि नेगेटिव नंबर नहीं है इसमें, तो इसका रेंज कितना हो गया, क्योंकि रेंज क्या है, वाई की वैल्यू होती है, तो रेंज कितना आ गया, जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक। क्लियर हो गया, रेंज समझ गया, एसिम्प्टोट समझ गए। अब एक और चीज इंपॉर्टेंट है इसमें कि ये डिक्रीज हो रहा है फंक्शन, आप देखें बड़े बड़े से कम होता चला जा रहा है। तो अगर आप पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जाएंगे या फिर लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो ये डिक्रीज हो रहा है फंक्शन। ये हो गया आपका वन बाय टू की पावर एक्स। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट बात समझने की ये है कि ये।